हेलो और वेलकम बैक तो मैं चैनल दोस्तों जिसका नाम है सागर इंफो फॉर यूर मैं सागर हमेशा की तरह आ गया हूँ एक नई इंफोरमेशन के साथ आज के इस वीडियो में दोस्तों हम देखने मेले कैसे आप आपके यूटूब चैनल में आप आपके अधर सोशल नेटवर्किंग साइट के लिंक एड़ कर सकते हो यह किव जरूर यह दोस्तों अगर आप एक सोशल मेडिया इंफ्लियूजर हो रहा तो आपको यह पता होना पर बेलकि आपके अधर सोशल नेटवर्किंग साइट में भी आपके साथ कनेक्टेट रहे तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हो कैसे आप आपकी यूटूब चैनल पर आपके इंस्टाग्राम आपके फेस्बूक ट्विटर और आपकी अगर परसनल करना और अगर किसी को यह इंफोर्मेशन अच्छी लगी तो यह इंफोर्मेशन को जादा से जादा शेयर करना तो चलो वीडियो को शिरू किया जाए तो दोस्तो यूटूब पे आपके अधर सोशल नेटवर्किंग साइट्स की लिंक एड़ करने से पहले जो भी आपके अधर सोशल नेटवर्किंग साइट्स हैं वो सारे आपके मोबाल में अवेलेबल होने चाहिए और उनके लिंक जो है दोस्तो आपको लेने के लिए वो सारे login होने चाहिए जब वो links आपके पास होगे तब आप यहाँ पर वो add करके आपके social networking site जो है वो यहाँ पर YouTube पर add कर सकते हो तो add करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको आपके YouTube channel में आना है और YouTube channel में आने के बाद आपको abouts में click करना है abouts में click करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखता है जहाँ पर आपको आपके account के सारे details दिखते हैं उसके top में आप देख सकते हैं एक blue color में दोस्तों एक customize channel का option होता है उस option पर आपको click करना है तो मैं यहाँ पर उसे click कर देता हूँ जैसे आप उसे पर click करते हो आप देख सकते हो यहाँ पर दोस्तों दो नए tab open हो गए है link के साथ और भी कई details है दोस्तों यहाँ से आप add कर सकते हो वो भी मैं आपको बदा देता हूँ आप यहाँ से दोस्तों आपका email ID अड़ कर सकते हो अगर आपको कोई business query हो आपके साथ कोई collides करना चाता हो आपका email ID आप आड़ कर सकते हो जहाँ पर बो click करके बंदा आपसे email थुझ कर सकते है तो यहाँ पर दोस्तों आपको आपका email ID डालकर done पे click कर देना है आपका email ID यहाँ पे add हो जाएगा जिसको click करके कोई भी YouTuber या कोई भी आपका subscriber आपको contact कर सकता है ठीके दोस्तो यहाँ पे location को option भी दिया होता है जहाँ से आप आपका location add करके आपके viewers को आपके subscriber को आप बता सकते हैं आप किस country से belong करते हो तो वो भी हम यहाँ से add कर लेते हैं तो मैं आपको दिखाता है यहाँ पे click करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे saarे countries available है तो आप जिस country से belong करते हो वो country आपको select करनी है तो मैं इंडिया से हुए तो मैं यहाँ इंडिया select करूंगा उसके बाद वो successfully update हो जाता है जिस topic के लिए हम ये वीडियो बना रहे अब बात आती है उसके यहां से दोस्तों आप आपके social networking sites के link add कर सकते हो ताकि आपके subscriber जो है उस link पे click करके आपके other social networking sites पे भी visit करें आपको follow करें तो maximum दोस्तों यहां पे आप 5 कोई भी links add कर सकते हो 5 links आप यहां पे add कर सकते हो फिर वो चाहे किसी भी आपके social networking sites के हो या आपके personal websites के हो तो अभी दोस्तों मैं आपको दिखा देता हो कैसे आप आपके social networking sites के link add कर सकते हो तो आपको बस link पे click कर देना लिंक पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको add का option दिखेगा तो add पे क्लिक करना है दोस्तों add पे क्लिक करने के बाद आप देख सकतों यहाँ पे हमें URL का option दिया हुआ है तो यहाँ पे आपको आपके social networking sites के profile का URL लालना है जिस social networking site का URL आप यहाँ पे paste करोगे उस social networking site का यहाँ पे आपको नाम लिखना है अगर मैं यहाँ पे facebook की link copy करता हूँ यहाँ पे URL पेस्ट करता हूँ उसका तो यहाँ पे मुझे दोस्तो facebook लिखना है और उसके बाद done पे click कर देना है जैसे मैं done पे click कर देता हूँ आप देख सकते हो यहाँ पे जो है मेरी facebook की link add हो चुकी है facebook की link add करने के बाद अगर मेरा कोई subscriber या मेरा viewer youtube channel को visit करता है youtube channel को visit करने के बाद दोस्तो अगर वो मेरे about us में जाके मेरे बारे में जादा जानकारी पानी की कोशिच करता है तो आप देख सकते हो यहाँ से उसे मेरे facebook page के बारे में भी पता चल जाएगा जहाँ पे click करके दोस्तो मेरा viewer जो है मेरा subscriber जो है दोस्तो वो मेरे facebook page पे विजिट होगा और वहाँ से दोस्तो वो मुझे facebook पे भी follow करेगा मेरे facebook page को भी like करेगा अगर मेरा content अच्छा हो तो कुछ इस तरह दोस्तो आप आपके twitter और instagram और आपकी website की भी link यहाँ पे add कर सकते हो जैसे आप देख सकते हो सागर info for you instagram पे भी available है तो मैं यहाँ से मेरे instagram की link कॉपी करूँगा उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पे जो pencil दिखरी उस पे आपको click करना उसके बाद जो है आपको add option पे click करना है तो और एक URL के लिए tab open हो जाएगा आपको यहाँ पे URL पेस्ट करना उसके बाद किस website का URL आपने यहाँ पे पेस्ट किया उस website का नाम देना उसके बाद आपको done कर देना है जैसे आप done पे click कर देते हो आप देख सकते हो यहाँ पे इंस्टाग्राम और facebook दो social networking sites के link यहाँ पे add हो चुके है तो मेरे जो viewer से मेरे subscriber होए है वो दोनों इस site पे visit करके मुझे follow कर सकते हो और मेरे से जादा से जादा connect रह सकते हैं तो आपके वीवर्स को है दोस्तो वो आपके साथ connectate रह सकते हो आप आपके वीवर्स को है आपके अदर social networking sites पे भी ले के आ सकते हो आपके साथ engage रख सकते हो उसी के साथ दोस्तों आपकी वीवर्स और आपकी subscribers जो है वो other platform पे भी आपके साथ connected रहते हैं तो ये वीडियो देखने के बाद दोस्तो आशा करता हूँ आपको अभी पता चल गया होगा कि कैसे आपकी YouTube account में other social networking sites के link add किये जाते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर देना दोस्तो channel पे नए हो तो channel को subscribe कर देना क्योंकि मैं ऐसी information आपके लिए लेके आते रहता हूँ मेरे other social networking sites के link अभी मेरे इस YouTube channel पे available है आप मुझे वहाँ पे follow कर सकते हो अगर आपको कोई information चाही हो तो चलो फिर मिलते हैं किसी next video में किसी next information के साथ तब तक के लिए दोस्तो stay safe, stay cool, bye bye